Good morning students, आज हम परेंगे Biosphere Reserve in India के बारे में हम लोग बहुत ताइम से पढ़ रहा है Biodiversity के बारे में सबसे पहले हमने पढ़ा Biodiversity क्या होता है फिर हमने देखा Biodiversity को Threads क्या है फिर हमने देखा Rare Species क्या होती है Extinct Species क्या होती है अब हम परने जा रहा है Conservation of Biodiversity Conservation of Biodiversity दो तरह का होता है In-situ Conservation और X-situ Conservation In-situ में तो Plant or Animals को उनके Growing Regions में ही Conserve किया जाता है जबकि X-situ में Gene Bank etc. में Plants को या उनके Resources को बाहर ले जाके Conserve किया जाता है अब आज किछ लेक्षर में हम जानेंगे In-situ Conservation के बारे में In-situ Conservation में मुख्या तया आता है Wildlife, Sancturies, National Park और Biosphere Reserves ये सभी Biodiversity को Conservation करने के Artificial Methods हैं जहां Plants को उनके Natural Habitards में Plants, Animals और सारी Biodiversity को उनके Natural Habitards में Conserve किया जाता है तो सब्सक्राइब कि इसके बारे में पहनना जाता है तो उनके जानत को जानना होता है कि वह है क्या तो हम Biosphere Reserves के बारे हम पढ़ते हैं कि वह होते क्या है Biosphere Reserves जो नाम दिया गए इंटरनेशनल डेगनेशन है जो कि United Nations Education, Scientific and Cultural Organization युनेस्को के द्वारा लिया गया है ये एक UNO का Organization है जो कि पुरे विश्व में Educational, Scientific and Cultural हितों को Centruction का प्रयास करता है इसके अंतरगर Natural, Cultural Landscape जो अपने आपने यूनीट है और वहां की फेवा और पना वहां रचल मात्रा में पाई जाती है और वह बहुत अधिक एरिया में पाई जाती है बनी वो टेरिस्ट्रियल हो या मेरा इन हो या कोस्ट्रियल हो या दोनों के combination हो उन एरिया को पंदर किया जाते है मतलब Biosphere Reserves में ऐसे Natural और Cultural Landscape को कवर किया जाता है जो की स्थलिये या जलिये या दोनों का बहुत बड़ा एरिया कोवर करते हैं जहां की बहुत सारे स्पीसीज ओरिजनली ग्रो करती हो फिर Biosphere Reserves क्या परता है जैसा कि हम सुनते है Sustainable Development Sustainable Development का मतलब क्या होता है Economic Growth भी रहे Social Development भी रहे जोड़ी होई है साथसा जो Nature है उन सब में Balance बनाई रखने का काम करता है जैसा कि मैंने अभी बताया Sustainable Development का काम करता है Nature भी रहे Cultural Value भी रहे और Economic और Social Development भी हो तो इस तरह से Biosphere Reserves है Special Environment People और Nature के लिए देते हैं और वो Living Examples हैं किस तरह से Humans और Nature एक साथ रह सकते हैं एक दूसरे की Needs को पूरा कर सकते हैं और एक दूसरे को बिना नगतार को पहुचाई रह सकते हैं तो Biosphere Reserves नाम दिया गए UNESCO के द्वारा यह वो Cultural और Natural Landscape हैं वहाँ जहां बहुत ज़्यादा मात्रा में स्पीसिस पाई जाती है टेरिस्टियल या एक्वेटिक एको सिस्टम है यहां पर सोशल और एकोनामिक डवलपमेंट और अन्वार्मेंटल कंजर्वेशन साथ साथ हो सके इस तरह के प्रयास किये जाते हैं फिर Biosphere Reserve के डेशिगनेशन का क्राइटिरिया क्या है इसका क्राइटिरियो या बायो जिऊग्राफिकल उने चाइए इतना बड़ा होना चाइए कि वो एक बहुत बड़ी population को sustain कर सके उस population के सभी tropic levels को हमने ecosystem pyramids देखे थे उसमें अलग अलग tropic level होते हैं उसमें primary producers होते हैं consumers होते हैं herbivores होते हैं carnivores होते हैं तो biosphere reserve का जो core area होता है वो ऐसी bio geographical unit होती है जिसमें सभी tropic levels की vegetation और animals रहते हैं और उनको conserve किया जा सकता है इसमें एक और जरूरी बात होती है कि biodiversity conservation में local communities का भी involvement होता है इसके अलावा जो biosphere reserve का जो aim होता है वो traditional tribal और rural modes of living का भी conservation होता है कि वो और plants और animals या environment के बीच में harmony हो दोनों की समान रूप से रक्षा हो सके तो criteria क्या क्या हुआ है criteria में मुखेता biosphere reserve का सकेंद रस्थानिया core area आता है जो कि protected और minimal disturbed area होना चाहिए दूसरा यह एक ऐसी bio geographical unit होते जिसमें सभी tropic animals के plants और animals को conserve किया जाता है इसके इलावा इसमें local communities को involve किया जाता है इसके इलावा वहां पर जो ट्राइबल से रूरल लोग रहे रहे होते हैं उनका जो environment से relation होता है हम सब जानते हैं कि tribal और rural लोग होते हैं जो मुखेता forest के उपर ही निर्भर होते हैं तो इस तरह से इनको conserve किया जाता है कि environment का conservation भी हो सके और उनके हितों की भी अंदे की ना हो अब हम देखेंगे structure क्या होगा biosphere reserve का पहले हमने जाना biosphere reserve क्या है उसको बनाने के aims क्या है फिर उनका structure क्या है सबसे पहले और जो सबसे केंद्र और सबका important area होता है वो था core area यह biosphere reserve का सबसे ज्यादा protected area होता है इसमें अनेग endemic plants और animals पाये जाते हैं यह जो plants होते हैं economic species के wild relatives को conserve करते हैं साथ इसाथ वो उनके genetic reservoir को भी conserve करते हैं यह जो core zone होता है यह protected area होता है जो कि national park या century या protected area की तरह से ही इनको भी wildlife protection act 1972 का protection प्राप्त है और इसको human interference से पूरी तरह से मुक्त रखा गया मतलब यहाँ पे कोई भी human enter नहीं हो सकता तो यह सबसे जादा protected area है बाई और इस भी reserve इसमें endemic plant और animals पहे जाते हैं यह economic species के wild relatives को conserve करता है और साथ इसाथ genetic reservoir हो भी control करता है इसके साथ इसमें जो core zone होता है वो protected होता है और इसको wildlife protection act का protection राप्त है दूसरा होता है उसके बाहर buffer zone buffer zone जो होता है वो core zone को surround करता है और इसकी activity इस तरह से maintain की जाती है कि core zone की पूरी तरह से protection हो सके इसके अंदर जैसे core zone में तो human entry बिलकुल bend होती है जबकि buffer zone में कुछ मात्रा में human activity permitted होती है इसमें restoration एक सीमित मात्रा में tourism, fishing, grazing आदी की अनुमती होती है पर वो इस तरह से होनी चाहिए कि उसका core zone पे कोई effect नहीं हो इसके अलावा इसमें research और educational activities की भी limited मात्रा में permission होती है तीसरा होता है transition zone तो तीन zone हुए core zone, buffer zone और transition zone transition zone होता है वो vice versa reserve का outermost part होता है यह है वो zone of cooperation होता है जहाँ पे human ventures और conservation दोनों harmony में रहते हैं इसमें settlements, crop lands, managed, forest और recreational area या economic use के area होता है तो तीन area होए सबसे center का core zone जहाँ animals और plants को पूरी तरह से protect किया जाता है कोई भी human activity वहाँ permitted नहीं होती फिर buffer zone जो की core zone और बहार की human activities के बीच में buffer की तरह से काम करता है वह limited activities permitted होती है फिर transition zone यहाँ पे limited मात्रा में खेती settlement साधी permitted होते हैं पर वो इस तरीके से होने जहीं core zone को किसी भी तरह का adverse effect नहीं पड़े यह हो गया biosphere reserve का structure क्या है उनका structure क्या है अब उनका functions वाइस प्रपस के लिए बनाए गए गए है इसके लावा यह wildlife culture and tribal के customs को जैसा के मैंने बताया था उनको भी protect करता है तो conservation तीन लेवल पे हुआ plants और animals के genetic resources, end mix species, ecosystems or lands पे escapes फिर यह man animal conflict को बचाना wildlife and cultures and customs of tribal का भी protection होता है मतलब उन जातियों के का भी protection होता है जो जंगल से सीधे सीधे जुड़ी हुई है फिर दूसरा हो गया development, development में इसमें economic और human growth दोनों को protection करते है sustainable level पे या social cultural ecological level पे इसका main preference होता है कि sustainable development के तीनों pillars को मजबूत बनाना जो होकी है social, economic और protection of environment मतलब बायोस पे reserve जो होते है वो sustainable development का सीधा सीधा representative units होती है जहां social या वहां रहने वाले tribal और उनका protection होता है economic मतलब development भी थोड़ी मात्रा में permitted होता है protection of environment, environment का protection तो होता ही मतलब इस area में development और environment protection दोनों साथ साथ होते है फिर logistic support इसका एक और काम होता है research activities को promotion देना environment education को training and monitoring और national and international conservation and sustainable development तो biosphere reserve के purpose होगा conservation, development and logistic support अब हम देखते हैं कि इंडिया में कितने biosphere reserve है इंडिया में total 18 biosphere reserve है हिमाचल प्रदेश में cold desert उत्राखंड में नंदा देवी सिक्किम में कंचन जंगा अरुनाचल प्रदेश में देवांग देवांग असम में मनास फिर असम में हैं डिब्रू से कवा मेघाले में नौकरेक मध्य प्रदेश में है पनना मध्य प्रदेश में ही है फिर पच्चवडी फिर मध्य प्रदेश हित्यसगर में अच्छन कमार अमर कंटक फिर गुजरात में कच जिसका की largest area है इंडिया में औरिसा में है शेमलीपार वेस्ट वेंगौर्ण में संदर्बन, अंदरप्रदेश में शेशाचलम, करन्टरक तमिलनाडु केरल में अगस्ते माला, तमिलनाडु और केरल में है निलगिरी जो की सबसे पहला बायस्पेर रिजर्व बना था, तमिलनाडु में गल्फ ऑफ मननार और ग्रेट निकाबार, अंद्वान निकोबार आइलेंड, यह हुए कितने हैं, फिर इंटरनेशनल स्टेटस आफ बायस्पेर रिजर्व, यूनस्को ने सबसे पहले डिजिगनेशन बायस्पेर रिजर्व दिया, उन नेचरल एरिया के लिए जहां डेवलेप्मेंट और कंजर्वेशन में इन बायस्पेर रिजर्व जो होते हैं, वो नैच्छनल गॉर्वर्मेंट के दार्म नामिनेटिद होते हैं, इसके की बहुत मिनिमुम सेट अफ ब क्राइटरिया होते हैं, बतला वो सब कंडिशन्स ज़रूरी हैं, बायस्पेर रिजर्व के लिए बनाने की लिए irre-डेवा वो trans boundary में है मतलब दो country में मिला के हैं फिर man and biosphere program क्या है हम थोड़ा से जानने यह 1971 में हुआ था UNESCO का man and biosphere यह एक intergovernmental scientific program है जो की people and environment के बीच में relationship के लिए scientific basis देता है man and biosphere program natural social sciences economics and education को improve करता है human livelihood को improve करता है sharing benefit natural managed ecosystem को भी protect करता है जिससे की और साथी साथ इसलिए इस concept को बढ़ावा देता है कि economic development और environment दोनों साथ साथ रह सकते हैं यानि sustainable development हो सकता है अच्छा इंडिया में ऐसे 11 biosphere reserve है जिनका की recognition internationally हो है man and biosphere program है यह नीलगिरी, कलफ आप मुनार, सुंदरवन, नंदा देवी, नौकरे, पच्मुरेश, इंपली पार, अच्छा है अमरकंटक, क्रेटने कौबार, अगस्ते मला और कंचन जंगा फिर आता है लास्ट में biosphere conservation इंडिया में एक biosphere reserve program गवर्मेंट ऑफ इंडिया दवारा 1986 में चलाया जा रहा है इसमें की women biospheres को financial assistance दी जाती है अब हम देखीं कि आगे क्या तरी हो सकता है land rights of tribals, forest पे depend करते है, उनको फायदा होता है बहुत सारे resources, जैसे spices, आदी biosphere reserve से प्राप्त होती है biosphere reserve, sustainable development के representative area होता है इसके government को ये चाहिए कि उनको strict steps लेने चाहिए biosphere reserve के conservation और protection के लिए तो ये हुआ biosphere reserve next class में हम पढ़ेंगे national parks and sanctuary की बारे में, thank you